पूरे देश के इतकी बात बोलूँगा, मेरी बाद ज़िए आपको अच्छी लगे तो प्लीज शेर ज़रूर करना दोस्तों जब हम अपने घर के बाथरूम में किसी नाणे वाले सापने से नाथते हैं और लगातार कई दिन तक उसका इस्तिमाल करते हैं तो बाद में उस सापन गिसकर एक छोटा सा टुकड़ा बज़ जता है फेर हम उस सापन के टुकड़े को वहीं सापन दानी में छोड़ देते हैं और नाने के लिए नया सापन निकाल लेते हैं यही परकिरिया जब कई बार दोराई जाती है तो बाद में उस सापन दानी कंदर सापन के छोटे छोटे बहुत सारे टुकड़े घटे हो जाते हैं फेर हम सोचते हैं कि इन टुकड़ों को फैगने से अच्छा इनका गठ बंदन कर दिया जाए और हम उनको ऐसे आपस में जोड़ देते हैं चिपका देते हैं लेकिन क्या आप उस गठ बंदन वाड़े सापन से कभी ना पाओगी नहीं ना सकते क्योंकि जैसे ही आप उसके उपर अपना सरीर साप करने की जुम्मेवारी डालोगे वो गठ बंदन टूट जाएगा बिखर जाएगा वो गठ बंदन के वले ही काम आता है पिछवाड़